बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं Kanwal Sajjad, लेकर आती हूं आप लोग के लिए every Monday, Wednesday and Friday beautician course की ऑनलाइन क्लासेस, जिसमें हम लोग बेसिक से लेकर एडवांस तक पूरा कंप्लीट कोर्स कर रहे हैं। आज का टॉपिक है वो है मेकअप। तो मेकअप हम इसलिए करते हैं ताकि हम अपने फेस को बहुत अच्छे से फीचर्स को मतलब एनहांस कर सके। अगर हमारी कोई चीज़ें पतली मोटी ऐसी है तो उसको एक अच्छा खूबसूरत सी शक्ल दे सके। वैसे तो अल्लाह ताला ने सबको बहुत ही खूबसूरत बनाया है, बट हमें ये एक आर्ट दिया है, ये एक टेक्निक भी दी है, मतलब ये एक इल्म भी है हमारे पास जिससे हम इसको मज़ीद खूबसूरत कर सकते हैं। ठीक है, तो वैसे तो शुक्र अदा करना चाहिए, तो हमें अल्लाह ने इतना अच्छा बनाया और दूसरा फिर इस तरह की हमें तालीम भी मिली है। ओके, तो चलिए जी, अब हम देखते हैं कि हम किस तरह से अपने आप को और मज़ीद खूबसूरत। क्लास में हम लोग सीख रहे हैं मतलब बिल्कुल बेसिक मेकअप। हम लोग का आज मेकअप की पहली क्लास है, तो जिसमें हम बिल्कुल बेसिक मेकअप करना सीखेंगे और उसमें हम लोग क्या क्या प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं वो सब आप लोग गौर से देखोगे, क्योंकि आखिर में मैं पूछने वाली हूँ सवाल जवाब, जिसके जवाब दे देना आपको ज़रूरी है, क्योंकि जिसको अगर सर्टिफिकेट चाहिए तो वो मुझे जवाब देगा टाइम टू टाइम। ओके, तो बिल्कुल वीडियो को गौर से देखना है। और ये मेकअप जो मैं कर रही हूँ ना, बहुत सिंपल कुछ ही प्रोडक्ट के साथ कर रही हूँ और ये बहुत लोकली मार्केट में अवेलेबल है, जिसका मैं सारी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी ताकि आप लोग वहां से देख लो। और दूसरा ये याद रखना है कि हम किस तरह से मेकअप करें और सुनते जाना है, क्योंकि सवाल जवाब तो आखिर में होने ही होने। चलिए जी, देखते हैं हम लोग अपनी वीडियो को।
अच्छा जी, तो सबसे पहले हम लोग इनकी स्किन पे लगा रहे हैं फेस प्राइमर, क्योंकि इनकी स्किन जो है वो नॉर्मल टू मतलब ड्राई टू नॉर्मल है। अभी तो वेदर अच्छा हो गया तो इनकी स्किन नॉर्मल है, अदरवाइज़ मेरी इस क्लाइंट की जो स्किन है वो यूजुअली ड्राई है, बट अभी समर सीज़न है तो इनकी स्किन ऑलमोस्ट नॉर्मल हो चुकी है। ठीक है, तो इसलिए मैंने इनकी स्किन पे मॉइस्चर नहीं लगाया है। सबसे पहले मैंने इनकी स्किन पे प्राइमर लगा दिया है। ओके, अच्छा प्राइमर क्या काम करता है? तो प्राइमर जो है हमारी स्किन के जितने भी ओपन पोर्स होते हैं ना, उसको एक तो श्रिंक कर देता है, और दूसरा बेस लगाने से पहले ना, मतलब मेकअप का कोई भी प्रोडक्ट, चाहे वो बेस हो, चाहे वो कंसीलर हो, चाहे वो कैमाफ्लाजिंग हो, उससे पहले वो हमारी स्किन को एक लेयर दे देता है, जिससे ये होता है कि हमारा जो प्रोडक्ट है ना वो स्किन के अंदर तक नहीं चला जाता है। ठीक है, मतलब हमारी स्किन एक सेफ साइड हो जाती है, उसको एक लेयर मिल जाती है। सही है। अच्छा जी, इसके बाद मैंने लिया है Krylon कंपनी का, ये है ओरिएंट शेड है, जिससे मैं इनकी कैमाफ्लाजिंग कर रही हूँ। वैसे तो हम चाइनीज़ भी यूज़ करते हैं, लेकिन मैं ओरिएंट भी यूज़ कर लेती हूँ क्योंकि ये ऑलमोस्ट सेम शेड होता है और इससे आपकी कैमाफ्लाजिंग बहुत अच्छी हो जाती है। अच्छा, आप कैमाफ्लाजिंग क्या होती है? तो कैमाफ्लाजिंग एक तरह से कंसीलिंग ही होती है, मतलब जो हमारे स्किन पे डार्क स्पॉट होते हैं, दाग धब्बे होते हैं, ये उसको छुपा देती है, हाइड कर देती है। ठीक है, आप अच्छी तरह से अपने डार्क सर्कल्स पे, जहाँ जहाँ आपकी स्किन पे डार्क स्पॉट्स है, दाग धब्बे है, उसके ऊपर आप इसको लगा लो। जैसे नोज़ के साइड्स है, नोस्टल्स एरिया है, हमारे लिप्स के कॉर्नर्स है, यहाँ पर चिन के हमारा जो ये होल वाला हिस्सा है, यहाँ पर आप अच्छी तरह से पूरे प्रोडक्ट को बहुत अच्छी तरह से आप पेनिट्रेट कर लो अपने फिंगर की टिप्स की मदद से, क्योंकि जब भी हम फिंगर की टिप्स का यूज़ कर रहे होते हैं ना, तो इसकी हीटअप से हमारा प्रोडक्ट बहुत अच्छी तरह से लग जाता है। ठीक है, और प्राइमर तो हम लगा चुके हैं, इसलिए हम सेफ साइड है कि हमारा प्रोडक्ट बहुत अंदर तक नहीं जाएगा। ठीक है, चलिए, और प्राइमर जो है ना हमारी स्किन को एक स्मूथ सरफेस भी दे देता है, जैसे जो खड्डे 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 गड्ढे होते हैं ना, उसको एक स्मूथ सरफेस दे देता है।
ठीक है, जिससे हमारा बेस बहुत स्मूथली लग जाता है, क्योंकि प्राइमर के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। इंशाल्लाह किसी आगे की वीडियोस में आप लोगों को एक एक प्रोडक्ट का यूज़ और उसका डिटेल में बेनिफिट्स बताऊंगी कि वो हम लोग किस काम में भी ले सकते हैं। और ठीक है, अच्छा अब आप लोग देख लो कैमोफ्लेज मैं किस तरह से कर रही हूँ। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है वो उठाया और बस टप टप किया और ख़त्म कर दिया। मेकअप बहुत एक टेक्निकल काम है, लाइक आपको बहुत अच्छी तरह से मेकअप करना है। ऐसा नहीं है कि आपने कुछ भी किया और है ना आपका मेकअप हो गया, नहीं, बहुत अच्छी तरह से आपको मेकअप करना है। अच्छा जी, तो अब फाउंडेशन जो है उसका नाम मैं नीचे लिख दूँगी। I think HD foundation है और ये बहुत ज़बरदस्त फाउंडेशन है। ये जस्ट मैंने सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का एक लोकल मार्केट से बाई किया था, बट इसका रिज़ल्ट इतना ज़बरदस्त है और इवन लॉन्ग लास्टिंग भी है, ठीक है। अच्छा, आप मेकअप फाउंडेशन को इस तरह से आप वैसे तो आप पंप के थ्रू भी निकाल सकते हो, लेकिन इसका पंप ख़राब था तो मैं इसकी स्टिक से लगा रही थी। इसी तरह से आप dot dot <coughs> sorry dot dot करके पूरे फेस पे आप लगा दो और फिर आप क्या करोगे, एक स्पंज लोगे। अच्छा, स्पंज को भी मैंने ना वेट करके इसको निचोड़ लिया था पूरी तरह से, फिर ये वेट तो थोड़ा सा डैम हो गया था ना, मतलब वो टपकता हुआ पानी नहीं था। डैम स्पंज स्पंज के ज़रिए आपको कभी भी ड्राई स्पंज को फेस पे टप टप नहीं करना है, आपको डैम स्पंज को करना है। इससे क्या होता है कि एक तो वो बहुत सॉफ्ट होता है, हमारा प्रोडक्ट जो है ना वो उस पर चिपकता नहीं है, ठीक है, और अच्छी तरह से जो है ना वो स्किन के अंदर तक पेनिट्रेट हो जाता है, ठीक है। आप देखो मैं किस किस जगह, आप लोगों को ये गौर से देखना है कि मैं किन जगहों पे ड्रैग कर रही हूँ, मतलब इसको रगड़ रही हूँ, और किन जगहों पे मैं टैप टैप कर रही हूँ, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा नहीं कि आप गाल वाले हिस्से पे ना ड्रैग कर लो, रगड़ लो और बेस सारा हट जाए। हम लोग सिर्फ हल्की हल्का सा रग, और रगड़ना भी बिल्कुल सॉफ्टली है, वो भी अंडर आइज़ पे, नोस्टल एरियाज़ पे, जहाँ पर हम लोग टैप टैप करके अपना प्रोडक्ट नहीं पहुँचा सकते हैं, ठीक है। बाकी पूरे फेस पे आप लोग अच्छी तरह से टैप टैप करोगे और उसको जो है वो इसके ऊपर आप लोग मेकअप फिक्सर या फेस पाउडर लगा दोगे, ठीक है। बहुत अच्छी तरह से आप लोग को टैप टैप करना है जब तक आपको ये तसल्ली ना हो जाए कि आपका बेस एक परफेक्ट बेस बन चुका है, ठीक है। वैसे तो मैं ये बिल्कुल सॉफ्ट Party makeup कर रही हूँ, इसमें कोई मैं बहुत हाई कवरेज फाउंडेशन नहीं लगा रही हूँ। मैं चाहती तो इसी फाउंडेशन को हाई कवरेज भी बना सकती थी, लेकिन मुझे बिल्कुल एक सॉफ्ट सा मेकअप लुक देना था। मैंने जो वो लिया है अपना पैनकेक लिया है, मतलब पैनकेक नहीं है, ये compac powder है, ये मैंने जो लिया है ये missrose का है। वैसे मैं पैनकेक की जगह पर सॉरी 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 पैनकेक नहीं, मतलब इसकी जगह पर, कॉम्पैक्ट की जगह पर मैं लूज़ पाउडर भी ले सकती थी। और लूज़ पाउडर भी हमारा सेम यही काम करता है जो हमारा कॉम्पैक्ट करता है, मतलब कॉम्पैक्ट से भी हमारा बेस फिक्स हो जाता है और लूज़ पाउडर से भी हमारा बेस फिक्स हो जाता है, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले हमने प्राइमर यूज़ किया, फिर हमने कैमोफ्लेज किया, इसके बाद हम लोगों ने अपना बेस लगाया, फिर हम लोगों ने अपना कॉम्पैक्ट लगाया, ठीक है। अच्छा, अब मैं आप लोगों ने शेड देखा है ब्राउन वाला, ये मैंने एक ट्रांजिशन शेड लिया जिसको मैं अपने आई की बेस पे लगाऊंगी ताकि मैं आंखों पे फिर जो भी कलर लगाऊँ वो अच्छी तरह से पॉपअप हो सके, ओके, मतलब खिल के नज़र आ सके, पॉपअप होना मतलब खिल के नज़र आ सके, ओके।
बहुत अच्छी तरह से मैंने आई के लिड पर, ओके, मतलब जो हमारी आंखों का आई बॉल है ना, जो लिड होता है, लिड एरिया, इंशाल्लाह इसकी वीडियो भी डिटेल में बताऊंगी आई के, आई के कौन से पार्ट को हम क्या कहते हैं। लिड एरिया पे अच्छी तरह से मैं इसको लगा दूंगी ताकि जो भी कलर मैं लगाऊं वो पॉपअप हो जाए। तो मैंने अब इसी ग्लैमरस की, मैंने ग्लैमरस की आई शेडो किट ली है, इसी का मैंने एक पिंक कलर लिया है, सॉफ्ट पिंक कलर है, और उसको मैं अपने क्रीज लाइन पे लगाऊंगी, ठीक है, कॉर्नर पे, इनर कॉर्नर पर, और इसी को मैं अपनी क्रीज लाइन पे आगे की तरफ बढ़ा दूंगी, ठीक है, पूरा इसको इनर कॉर्नर पे लगाऊंगी, ओके। और फिर इन दोनों शेड्स को, मतलब जो मैंने लिया है ब्राउन कलर का शेड, उसको अच्छी तरह से अपने पिंक शेड के साथ मर्ज कर दूंगी, ठीक है। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से। अब इसके बाद मैं एक ट्रांजिट, मतलब एक क्रीज एरिया को और मज़ीद ब्लेंड करने के लिए एक गोल्डन ब्राउन कलर ले रही हूँ, जिसको मैं अच्छी तरह से क्रीज एरिया पे लगाऊंगी और अपने आउटर कॉर्नर पे लगाऊंगी, ताकि मेरा जो ये पिंक कलर है और इनर कॉर्नर है वो अच्छी तरह से बिल्कुल ब्लेंड हो जाए। मतलब कलर ऐसा ना हो कि मैंने इसको उठा उठा के रखा हुआ है। ब्लेंडिंग बहुत मैटर करती है, याद रखिएगा आपके मेकअप में आपकी ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। ऐसा ना लगे कि आपने लाल कलर को उठा के रख दिया है या पिंक कलर को उठा के रख दिया है, ठीक है। जितनी अच्छी ब्लेंडिंग होती है ना, आपका मेकअप उतना ही खूबसूरत लग रहा होता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद मैं ले रही हूँ अपना, मेरे पास एक सी शेल की किट है जिसमें कंटोर, highlighter, blushon सब मौजूद है। ये इसका रिव्यू मैं बहुत जल्दी दूंगी कि ये बहुत बजट फ्रेंडली किट है और इसमें हर चीज़ मौजूद है और बहुत लॉन्ग लास्टिंग है, ठीक है। उसी का मैंने एक ब्राउन कलर लिया है, डार्क ब्राउन कलर लिया और मैं आईब्रोज फिल कर रही हूँ अपनी क्लाइंट के। और आईब्रोज फिलिंग और ये जितनी भी चीज़ें ना, इसकी सिंगल सिंगल डिटेल वीडियो मैं बहुत आसान लफ्ज़ों में आप लोगों को सिखाऊंगी, ताकि जिन लोगों को, जो beginners है ना, जिनको मेकअप बिल्कुल भी नहीं आता है, वो आराम से मेकअप कर सकते हैं, ठीक है। किस मेकअप में, मतलब किस प्रोडक्ट के साथ या किस एरिया के साथ कौन सा ब्रश यूज़ होता है वो भी बताऊंगी आप लोगों को, ठीक है। अच्छी तरह से मैं आईब्रो को फिलिंग कर लूँगी और आईब्रो फिलिंग करने के बाद, आईब्रो फिलिंग के बाद मैंने सी शेल कंपनी का ही highlighter लिया है, जिसको मैं इनके आईब्रो बोन पे लगा रही हूँ, मतलब आई लैशेस बोन पे लगा रही हूँ। देखिए इसको अच्छी तरह से दोनों आई लैशेस बोन पे हम लगा देंगे, ठीक है। और फिर ब्रश में हमने जो वो जो गोल्डन ब्राउन कलर लिया था ना, वो थोड़ा सा लेके अपनी क्रीज लाइन पे अगेन लगाएंगे, ताकि highlighter भी जो है वो इसके इसी कलर के साथ मर्ज हो जाए। ये देखिए मैंने यही वाला जो गोल्डन ब्राउन कलर लिया था और उसको मैं क्रीज लाइन पे अपने highlighter और जो कलर वाला पार्ट है ना, लिड वाला पार्ट है, उसके सेंटर में क्रीज लाइन पे लगा रही हूँ, ताकि मेरे सारे कलर्स जो है वो एक दूसरे के साथ घुल मिल जाए, ठीक है, जिससे मेकअप बहुत खूबसूरत लग रहा होता है। अच्छा, अब जितना भी डस्ट था ना, तो मैंने एक वो बड़ा सा फ्लफी सा ब्रश लिया और उससे सारा जितना भी गिरा हुआ प्रोडक्ट था उसको हटा दिया है। और ये जो मैं लाइनर यूज़ कर रही हूँ ना, ये missrose का स्टैम्प लाइनर है। वैसे तो मैंने इसका स्टैम्प आज तक यूज़ नहीं किया, मैं खुद ही पॉइंट बना लेती हूँ, लेकिन मैं एक बहुत सिंपल और डिसेंट सा लाइनर लगा रही हूँ, कोई बहुत हैवी या कोई शेप में नहीं लगा रही, क्योंकि आजकल बिल्कुल भी फैशन में नहीं है वो जो बिल्कुल नोको वाले लाइनर लगते थे ना, वो अब उसका ट्रेंड बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, ठीक है। अब बिल्कुल एक हल्की सी लाइन लगती है, सॉफ्ट सा लाइनर लगता है और एजिस को, मतलब हमारे आंखों की जो कॉर्नर है ना, उसको डार्क कर दिया जाता है। लेकिन ये Soft Party makeup था इसलिए मैंने उसको डार्क नहीं किया है और अब उसको बिल्कुल सॉफ्ट ही रहने दिया है, ठीक है।
अच्छी तरह से आप दोनों आंखों पे आईलाइनर लगाएंगे। आईलाइनर की प्रैक्टिस इंशाल्लाह मैं आपको अपने हाथों पे करके बताऊंगी कि आपको लाइनर की प्रैक्टिस किस तरह से करनी है ताकि आपको एक प्रॉपर लाइनर का शेप बनाने आ जाए। बहुत सारी लड़कियां कहती हैं कि हमारा हाथ बहुत कांपता है, तो वो मैं आप लोगों को अपने हाथों पे करके बताऊंगी कि हमें अपने आईलाइनर की पेन या अगर ब्रश से लगाना है तो हमें वो किस तरह से चलाना है, ठीक है। इसके बाद हम लोग करेंगे कंटोरिंग। कंटोरिंग भी मैंने सेम जो आप लोग को बताया ना सी शेल की पैलेट जिसमें सारी चीज़ें मौजूद है, उसी में से मैंने एक मीडियम ब्राउन कलर लिया है और उससे मैं इनकी कंटोरिंग कर रही हूँ। कंटोरिंग अच्छा, इनकी कंटोरिंग के लिए मैंने अपने जो बालों वाला जो ग्रोथ वाला पार्ट है वो और कान कान वाला पार्ट, इसके बीच का जो हिस्सा होता है ना, वहाँ से मैंने ब्राउन लाइन को खींचा है। मैं आप लोग को एक प्रॉपर बहुत इजी सा मेथड भी बता दूंगी। ये तो एक प्रोफेशनल तरीका है, लोग इसी तरह ब्रश उठाते हैं और उसको एक लाइन खींच के उसको ब्लेंड करना शुरू कर देते हैं। आप लोग देखो सेम मैंने भी ऐसा किया। अच्छा, इस लाइन को इतना बड़ा नहीं करना है कि ये होंठों तक आ जाए, अदरवाइज फेस बहुत लंबा और पतला हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं करना है। और मैंने वही सी शेल की पैलेट में से पीची पिंक कलर उठाया, बल्कि पीच कलर उठाया और उसको मैंने blushon के तौर पे यूज़ कर लिया है, ठीक है। अब मैं इनके नोज़ की कंटोरिंग करी हूँ, तो नोज़ की कंटोरिंग के लिए भी सेम मैंने वो मीडियम ब्राउन कलर लिया और यूजुअली मैं नोज़ की कंटोरिंग अपने फिंगर से करती हूँ क्योंकि मुझे उसी से सेट रखता है। आप लोग चाहो तो आप लोग स्मॉल ब्रश से भी कर सकते हो। मैं थोड़ा सा कलर लेती हूँ, एक लाइन ड्रॉ करती हूँ अपने नोज़ के एक कॉर्नर पर, एजेस पर, मतलब जो ब्रिज होता है ना, कॉर्नर्स होते हैं, एजेस होते हैं, ब्रिज तो नहीं होता है खैर, उस पर अच्छी तरह से उसको लगा के और अपने फिंगर की जो हीट होती है ना, इससे इसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर देती हूँ, ठीक है। और आप इसको इस तरह करके ब्लेंड करके छोड़ भी दोगे ना, वो सेट हो जाता है। अब आप लोग नोज़ के ब्रिज पे highlighter लगाओगे। ये highlighter अगेन मैंने सी शेल कंपनी का ही यूज़ किया है, मतलब जो पहले टेक में लेके बैठी हूँ ना उसी के साथ किया। मैं ऐसा करूँगी कि Product की वीडियो बना दूंगी कि मैंने इस मेकअप में क्या क्या Product यूज़ किए और कौन से ब्रांड के यूज़ किए और इनके प्राइजेस क्या है, ठीक है। अच्छा, highlighter को अगर हम अपने क्यूपिड बोन पे लगाते हैं ना, मतलब ये अपर लिप्स के पास जो हमारा वी बना होता है, इसको हम क्यूपिड बोन बोलते हैं, तो इस पर फिर जब लिपस्टिक लगती है ना तो बहुत अच्छा सा लुक आ जाता है, ठीक है। तो कोशिश क्या करो कि आप लोग भी इस तरह highlighter लगा लिया करो और फिर लिपस्टिक लगाया करो, सही है। अच्छा, लिपस्टिक मैंने ली है स्वीट टच कंपनी की, आप लोग कोई लोकल लिपस्टिक भी ले सकते हो, बट स्वीट टच की लिपस्टिक बहुत लॉन्ग लास्टिंग होती है और बहुत ज़बरदस्त होती है। जब तक आप इसको मिटाओगे नहीं, ये नहीं मिटती है और ब्रांड भी बहुत अच्छा है, ठीक है। ये लिपस्टिक मेरी काफ़ी टाइम से चल रही है और अल्लाह का शुक्र है कि मुझे कभी इसमें कंप्लेन नहीं आई है, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले आप अपने क्लाइंट के जो भी है उसका होठों का शेप देख के आप उसके एजेस बनाओगे और इसके बाद आप इसको अंदर से फिलिंग कर लोगे, ठीक है। और ऑलमोस्ट मेकअप कंप्लीट है। मैं इस मेकअप में Mascara लगाना बिल्कुल भूल गई थी, मतलब मुझे बिल्कुल दिमाग में नहीं था, बाद में ख्याल आया, वीडियो बन गई कि मैंने Mascara तो लगाया ही नहीं है, तो इंशाल्लाह आगे की वीडियो में मैं Mascara पे भी डिटेल में बता दूंगी। और जो Mascara मैं यूज़ करने वाली थी वो बॉब का था, वो इंशाल्लाह जब मेकअप प्रोडक्ट्स आप लोग के साथ शेयर करूँगी ना तो उसमें बता दूँगी, ठीक है। अच्छा, इस मेकअप के मैं मैं जो हूँ वो ऑलमोस्ट अपने घर में काम करती हूँ तो हज़ार बारह सौ रुपये तक चार्ज कर लेती हूँ, अकॉर्डिंग टू क्लाइंट, क्योंकि कुछ क्लाइंट कहते हैं लैशेज़ लगानी है, थोड़ा सा और शेप करना है, थोड़ा हैवी दे दो आंखों को, तो फिर पंद्रह सौ अदरवाइज़ हज़ार बारह सौ में मैं इस तरह का मेकअप करके दे देती हूँ, ठीक है। और जिसमें मुझे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं, ठीक है। अब मैंने पैसे इसलिए बताया कि आप लोग मुझसे ज़रूर पूछोगे कि आप ही इसके पैसे कितने ले, इसके प्राइस कितने होने चाहिए। तो आप लोगों ने देखा है मैंने ऑलमोस्ट सारा लोकली मार्केट का प्रोडक्ट यूज़ किया हुआ है। प्रोडक्ट लोकल नहीं है लेकिन लोकल मार्केट से बाई किया गया है, ठीक है। ये सारा प्रोडक्ट लॉन्ग लास्टिंग है। मैं काफ़ी टाइम से इन्हीं प्रोडक्ट के साथ काम कर रही हूँ। मैंने अभी काफ़ी लास्ट वीक में भी मेकअप्स किए हैं, मुझे बहुत अच्छे रिव्यूज़ मिले। चलिए जी, अब आ जाए सवाल जवाब।
आप लोगों ने गौर से देख लिया है। अब मुझे तो पहले ये बताओ कि इस मेकअप में मैंने कितने स्टेप्स किए, मतलब क्या क्या लगाया है, वन बाय वन आप मुझे बताते जाओ कि कितने स्टेप्स किए, ठीक है। और दूसरा मुझे ये बता दो कि अगर स्किन ड्राई है तो हम कौन सी बेस लगाएंगे और अगर स्किन ऑयली है तो हम कौन सी बेस लगाएंगे, ठीक है। सवाल है कि अगर हमारे पास लूज पाउडर अवेलेबल नहीं है तो हम मेकअप फिक्स करने के लिए और क्या यूज कर सकते हैं, तीसरा, ये तीसरा सवाल है। तो इन तीन सवालों के जवाब मेकअप की वीडियो को बहुत गौर से आप लोगों ने देखा होगा, इसके जवाब आप लोग मुझे दे दो। और अगर आप लोगों ने डिटेल में वीडियो को नहीं देखा है तो आप स्टार्ट से अगेन देखो जाके और मुझे सारे जवाब वन टू वन आप लोग मुझे दोगे, ठीक है। चलिए जी, मिलते हैं एक अगली वीडियो में इंशाल्लाह। बाय बाय, टाटा, अल्लाह हाफिज़।